समाजवादी पार्टी के वरिष्ट नेता और पूरु सांजद हाजी फजी फजी इस वक्त हमारे साथ हैं हाजी जी जब बसपा में थे आप तब तो खेर थोड़ा सोफ्ट हो के बोलते थे लेकिन समाजवादी पार्टी तो लग रहा है शायद खुल गे बोलें ये बताईए कि जो वाइफाई लगा हुआ है भाजपगा उसका पासवर्ड दिल्ली में है संगठन और सरकार को लेकर लगातार वो भार्टी पार्टी पर एक के बाद एक तंज कस रहे हैं देखें जो हमारे समाजवादी के राष्ट अध्यक्ष अकलेश जी है वो अच्छे जहन के माल अध्याएं ज पूरे हमारी उततर प्रदेष और उततश परदेश के अलावा जो पूरे भारत वर्ष को जो सियासी सेनेर्यू है उस पर उनकी एक नज़र रहती है उनहीं के नद नज़र्ट हमेशा वो अपनी बात कहने का पर्यास करते हैं उसी कड़ी में जो आजकल भारती जनता पार्टी पर चाहे वो देली का हाई कमांड हो चाहे उत्तर परदेश का हाई कमांड हो जो इनके आपस में तनाज़ा चल रहा है उसी पर उनोंने ये कमेंट की है और वो कमेंट 100% सही है कि आज दिल्ली और लखनों के बीच में बहुत दूरी बनी हुई है दोनों अपनी अपनी जगा परिशान हैं और पुल में लाकर इस हद तक परिशान है कि अब वो दिल्ली वाले दिल्ली की खबर नहीं ले रहे हैं और उत्तर परदेश वाले उत्तर परदेश की खबर नहीं ले रहे हैं एक दूसरे को नीचे दिखाने का काम कर रहे हैं और इनकी लड़ाएं में जनता पिस रही है हद तो तब हो गई कि जब इस बजट में उत्तर परदेश के बराबर वाले परदेश बहार में बजट का पूरा ख़जानक खोल दिया गया और उत्तर परदेश को बजट से महरूम कर दिया गया इसका मतलब यह है कि सेंटर के नाराज़गी इस वक्त उत्तर परदेश के जो हुकुमराय उन से ज्यादा है और जो उत्तर परदेश के दूसरे लीडर्स हैं उनको दिल्ली वाले अपना मोरा बनाई हुए है अब जो उत्तर परदेश के अंदर हार हुई है दूजार चॉबिस के लेक्षन में उसका हार का ठीक रहा वो एक दूसरे पर पोड़ना चाहते है मोदी जी कह रहा है कि हमारे योगी जी ने क्षेशे नहीं कही और जान बूज कर अलेक्षन को हरवाने का काम किया और खास ताख से बनाईरस के आसपास की सीटे हरवा दी गया और गोरकपूर के आसपास की सीटे जितवाने का काम किया इसी तरीखे से हमारे योगी जी मोदी जी पर इल्जाम लगा रहे हैं कि मोदी जी में एहंग कारा आ गया तो और कॉंफिडेंस था कि हम तो चार सो सीटे लाएंगे और उसी का ये रिजल्ट है तो आजकल एक दूसरे से टक्रा रहे हैं और जाहिए सी बात है इसके रिजल्ट खराब ही आएंगे अच्छे नहीं आएंगे और जो जन्ता है पूरे भारत वर्ष की और उत्तर परदेश की समझ गई है कि लोग जन्ता के भलाई के लिए सरकारे नहीं चला रहे हैं बलके अपनी भलाई के लिए और जो इनके अपने चहीत हैं उनकी भलाई के लिए इसी चीज़ को हमारे अकलेश जी फोकस करते हैं और वो लोगों के सामने इस बात को रखते हैं कई ने कहीं ऐसी बाच्पा की इस मजबूरी का आप लोगो फाइदा उठाने लागे हुए जाएर बात है हम फाइदा उठाएं या नहीं उठाएं या तो जंता खुद फायदा पहुचाएं गि जंते समझने लगी है कि हमें किसका साथ और जाहिए हैं अब आम जैन्ता वो चाहते हैं कि अब यह जो भारती जन्त पार्टी के दिल्ली वाले और लखनों वाले इनको अटाया जाए और जो पुब्लिक की चिंता करें उनको सरकार में लाया जाए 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 अब तो ख्यारा बस्फा में नहीं है इस बार बस्फा भी कही ना कहीं उक्चुनाव देखे इसमें मेरा अपना मानना है कि बहुजन समाज पार्टी की यह पॉलिसी समझ से परे है अब वो भारती जन्ता पार्टी को फाइदा पहुचाने के काम करना चाहते है चुक्छे जो बहुजन समाज का बेस वोट था अब उसका जुका जुका गडवन्दन और समाजवादी की तरफ होने लगा बाजपा को हराने के लिए उनकी अपनी कोशिश है चुके उन्हें डर है बाजपा जब जब सत्ता में आएगी तो समिधान से छीड चाड करेगी आरेक्षन को हटाने का काम करेगी और इस वज़े से जो बहुजन समाज के के लोग हैं बहुजन समाज पार्टी का वोट है वह भाजपा कराने के लिए समाजवादी के साथ जाने की बात कर रहा है इसलिए बहुजन समाज की कोशिश है कि वह समाजवादी की तरफ न जाकर ज्यादा से ज्यादा वोट अपने पास रखने की कोशिश करे ताके भाज पार्टी पर उसकी पीछे की क्या कुछ कहानी है वो बारिकी से हाजी फदुरह्मान जी ने समझाई भी है TV9 UP के लिए सारेंबूर से विकास करें